नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रोहित और आप देख रहे हैं Nmf news. बहराइच में जिस तरीके से कट्टरपंथियों ने तांडव मचाया, शोभा यात्रा पर पथराव किया और रामगोपाल मिश्रा को गोली मारकर हत्या कर दी, उसके बाद Uttar pradesh में तनाव है। बहराइच मामले पर तमाम सवाल हैं, उन सवालों के जवाब ढूंढे जा रहे हैं। ऐसे में सीएम योगी आदित्यनाथ का ऐलान है कि किसी भी अपराधी को बख्शा नहीं जाएगा, लेकिन परिवार जो पीड़ित है वो मांग कर रहा है कि खून का बदला खून होना चाहिए। रामगोपाल मिश्रा की पत्नी कह रही है कि मेरे पति के साथ जो कुछ हुआ वही उन दरिंदों के साथ भी होना चाहिए जिन्होंने मेरे पति के साथ ऐसा सलूक किया। ऐसे में मेरे साथ योगेश अग्रवाल Advocate मौजूद हैं, उनसे समझेंगे कि क्या है कानूनी दांवपेच और क्या कुछ आगे हो सकता है। योगेश जी, सबसे पहला सवाल मेरा यही है कि राम गोपाल मिश्रा को अभी बताया जा रहा है कि 20 गोलियां मारी गई, आगे पोस्टमार्टम में क्या आता है वो तय करेगा आगे की चीजें।
जी। जी।
टॉर्चर किया गया, नाखून तक खींच लिए गए और बहुत टॉर्चर करके मारा गया है, कई जगह निशान भी दिख रहा है। अगर ये प्रूफ होता है तो इसमें क्या कुछ हो सकता है, उन दरिंदों को, उन आरोपियों को क्या कुछ सजा हो सकती है?
जी देखिए, कानून के हिसाब से अगर समझते हैं तो इसके अंदर Bhartiya anyay sanhita जो नया लगा है उसके Section 103 लगता है, जहां पर ग्रुप, ग्रुप ऑफ पीपल किसी का मर्डर करते हैं और इसमें जो सजा का प्रावधान है वो डेथ तक का प्रावधान है, मतलब सजाए मौत भी इसके अंदर हो सकती है। इसके अलावा Section 190 और Section 191 Unlawfull assembly इसके अंदर भी लगेगा। अब जो उनके परिवार वाले मांग रहे हैं कि खून का बदला खून से हो, देखो अब ये कानूनी प्रक्रिया है और कानूनी प्रक्रिया में मैंने बता दिया ये rarest of the rarest case है।
हम्म।
और अगर ये कोर्ट में जाकर के प्रूव होता है कि 20 गोलियां इस तरीके से एक प्रोटेस्ट के दौरान मारी गई है और गलत तरीके से, क्योंकि यहाँ पर हुआ क्या है, एक, अ, सिंपल सा एक अपना Durga Pooja का हिंदू समाज लेकर के अपना प्रोटेस्ट अपना चले थे पूजा करने के लिए, और वहां पर मुस्लिम बहुल इलाके से जब वो निकलते हैं तो उनके ऊपर पहले पत्थर फेंके जाते हैं, उनका रोका जाता है और वहां पर 20 गोलियां मारी जाती है एक आदमी को।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब देखिए, अगर ये 20 गोलियां मारी गई हैं और वहां पर जो पीप-, नंबर ऑफ पीपल उन्होंने पी-, गोलियां मारी है, जितने लोगों की पहचान होगी सबको डेथ की पेनल्टी मिल सकती है इसके अंदर, और जितने लोग उनके साथ जुड़े होंगे उनको लाइफ इंप्रिजनमेंट की सजा हो सकती है।
बिल्कुल।
सजा ए मौत इसके अंदर इनको मिलेगी अगर ये प्रूव होगा केस तो, क्योंकि ये जो केस है ये rarest of the rarest case में आता है।
बिल्कुल प्रूफ होगा तो सजाए, बिल्कुल रेयरेस्ट ऑफ रेयरेस्ट है, आ, सजाए मौत तक हो सकती है। लेकिन योगेश जी, अगर अपने ही देश में हिंदू अपनी ही शोभा यात्रा नहीं निकाल सकता है तो क्या ऐसा भी कोई प्रावधान है कि हिंदू अब हाथ जोड़कर बैठ जाए और कह दे कि भैया हमारे लिए इस देश में कोई कानून नहीं है, हमको कोई मार लो, कोई पीट लो, हमारे लिए कोई सोचने वाला नहीं?
जी।
देखो, ये तो माहौल ऐसा बनता ही जा रहा है धीरे धीरे। अब अगर अब भी अगर आवाज नहीं उठाएंगे हिंदू तो मेरे को लगता है जो आप बात बोल रहे हैं ये हो जाएगा। अब हाथ पे हाथ रखने का टाइम नहीं है। अगर आज की डेट में उसकी फैमिली ये डिमांड कर रही है कि हमें मौत का बदला मौत से चाहिए, तो इसमें गलत क्या है बताइए ना, इसके अंदर गलत क्या है? मैं मानता हूं कि सजा कानून के प्रावधान के अंदर जाकर के होनी चाहिए, लेकिन ऐसे आदमियों को जो इस तरह के एक पूजा वाले मामले में जाकर के वो इस तरीके से बदतमीजी करते हैं, पहले वहां पर पत्थर फेंकते हैं और फिर आदमी को बुरी तरीके से बीच में लगा कर मारते हैं, तो ये तो rarest of the rare case है।
हम्म।
और इसके अंदर ऐसे आदमी को तो मुझे लगता है सजा के अंदर सजाए मौत भी ऐसी होनी चाहिए जो आने वाली पीढ़ी को भी पता लगे, उसका दर्द वो झेले।
हम्म। हम्म।
ये सिंपल सजाए मौत नहीं होनी चाहिए, ऐसे आदमी को तो बीच रोड में खड़े होकर के गोली मार देनी चाहिए।
हम्म। बिल्कुल योगेश जी, ये तमाम सवाल हैं उस पीड़ित परिवार के। चार, तीन से चार महीने पहले आ, शादी हुई थी उस 22 साल की लड़की की, उसकी पत्नी की आंखों में जो आंसू हैं, उस आंसुओं का बदला कहा जा रहा है कि लिया जाएगा।
जी।
एटीएफ एसटीएफ चीफ इस वक्त अमिताभ यश पिस्टल लेकर मैदान में उतरे हुए हैं, लेकिन सवा, सवाल यह है कि कोई पहला मामला तो था नहीं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
चंदन आ, हमने देख लिया, हमने नुपुर शर्मा देख लिया, हमने देख लिया कन्हैया लाल देख लिया, हमने ऐसे तमाम
ईस्ट दिल्ली में दंगे हुए हैं, ईस्ट दिल्ली में दंगे हुए हैं।
दिल्ली देखिए, अंकित अंकित को देखिए, बहत्तर चाकू मारी गई थी।
हाँ
तो, मत, तो मतलब इस कौम
बिल्कुल। आज तक भी, आज तक भी देखिए कोर्ट में पेंडिंग है मामले।
इस कौम की मानसिकता यही है कि अगर कोई जिसको काफिर कहा कहा, कहा जाता है इनकी भाषा में, कोई काफिर मिल जाए तो उसको मतलब बद से बदतर तरीके से मारो। आपने तमाम ऐसे केसेस देखे होंगे।
सर रोहित जी, अब तो ये मामला बिल्कुल रोड पे उतरने वाला हो गया है, क्योंकि इस तरह के मामलों के अंदर सबसे पहली तो मैं आपके चैनल के माध्यम से बोलना चाहता हूँ यूपी सरकार को, Yogi Adityanath ji को, कि ऐसे मामलों का निपटारा जल्द से जल्द हो। ऐसा ना हो कि मामला इसके अंदर ये रजिस्टर्ड करें और सालों साल ये मामले चलते रहें।
हम्म।
ऐसे मामलों के अंदर महीनों के अंदर ये केस कंप्लीट होने चाहिए।
हम्म।
और ऐसे जितने भी इसके अंदर मुलजिम है, चाहे इसके अंदर पहचान पांच लोगों की होती है, दस की होती है या सौ की होती है, सौ के सौ लोगों को सख्त से सख्त सजा होनी चाहिए इसमें।
हम्म। योगेश जी, एक और बयान आया, पुलिस की तरफ से बयान आया कि ये मुस्लिम इलाका है,
हम्म।
यहां पर शोभा यात्रा, मतलब मुस्लिम इलाका है तो यहां पर शोभा यात्रा नहीं निकलनी चाहिए थी। Akhilesh yadav भी कह रहे हैं कि जब मुस्लिम इलाका था तो प्रशासन ने क्यों रूट तय कर दिया।
तो, तो क्या मेरे को एक बात बताइए, तो मेरे को एक बात बताइए, क्या इनके ताजिए नहीं निकलते हिंदू इस इलाकों से?
हम्म।
क्या इंडिया के अंदर जब इनके मुहर्रम का त्योहार आता है तो ये अपने ताजिए निकालते हैं या नहीं निकालते हिंदू इलाकों से? तो क्या इनके हिंदू इलाकों से ताजिए निकालने बंद कर दिए जाने चाहिए?
हम्म।
हम तो इनके त्योहारों को मना नहीं करते हैं मनाने को, तो क्या अपनी ईद नहीं मनाते हैं हिंदू त्योहारों के अंदर?
हम्म।
या अपने बकरे काटने बंद कर देते हैं हिंदू अपने त्योहारों पे?
हम्म। हम्म।
हिंदू इलाकों में बकरे काटे जाते हैं बकरा ईद के ऊपर, और मुहर्रम के अंदर ताजिए निकाले जाते हैं। तो क्या हिंदू परिवार अपना त्यौहार नहीं मनाएंगे?
हम्म।
अब हिंदुस्तान में रहने के बाद हमें यह भी डिसाइड करना पड़ेगा कि हमें अपना त्यौहार कैसे मनाना है और हमें अपने प्रोटेस्ट, अपने प्रोसेशन को कहां से निकालना है, अब ये भी ये डिसाइड करेंगे।
हम्म। हम्म।
और Samajvadi party का जो इसके अंदर बयान आया है, मैं तो दंग हूं इस तरह के बयान को देख करके।
इस समय ये मामला हिंदू परिवारों के साथ जुड़ने का है, ना कि इस तरह की बयानबाजी करने का है।
हम्म। लेकिन वो तो अपनी राजनीति खेल ही रहे हैं। फिलहाल जिस तरीके से Uttar pradesh में अभी तक इनकाउंटर और बुलडोजर की नीति कारगर रही है योगी आदित्यनाथ के लिए, आपको जिस तरीके से अब परिवार भी मांग कर रहा है, सलमान जो कि आरोपी है वो फरार चल रहा है, यूपी एसटीएफ ने अपनी पूरा पूरा दम लगा दिया उसको खोजने के लिए।
हम्म, हम्म।
आने वाले वक्त में आपको जल्दी न्याय दिख सकता है Uttar pradesh में इस मामले में?
बिल्कुल मिलेगा। हमें, हमें Yogi Adityanath ji की सरकार पे और उनके पूरे प्रशासन पे पूरा विश्वास है और यूपी में पिछले समय में जो हुआ है वो सब जानते हैं और मुझे पूरा भरोसा है कि इसमें भी प्रॉपर तरीके से न्याय मिलेगा।
हम्म।
इस पर्सन को पकड़ा, पकड़ा जाएगा और बहुत ही जल्द पकड़ा जाएगा और कानूनी रूप से इसको सजा दी जाएगी।
बिल्कुल।
आप देखिएगा, एक आदमी नहीं, इसमें बहुत सारे लोग इन्वॉल्व मिलेंगे।
लेकिन यहाँ पर अब योगेश जी, जैसे हाल फिलहाल में भी योगी आदित्यनाथ के तमाम बयान हैं कि बटोगे तो कटोगे, संगठित रहोगे तो सुरक्षित रहोगे, एक रहोगे तो नेक रहोगे। उसके बाद हिंदू संगठित होगा, होता हुआ दिखा। हरियाणा में उनके एक बयान ने चुनाव पलट दिया कहीं ना कहीं, लेकिन अब हिंदू संगठित होता दिखा। ये बात बहराइच के कट्टरपंथियों और तमाम ऐसे कट्टरपंथियों को पची नहीं कि अरे हिंदू एक हो रहा है, इनके खिलाफ अब हमला किया जाना चाहिए।
बिल्कुल, इनको ये बात पच नहीं रही है। ये कहीं ना कहीं अब जो हरियाणा में हुआ है सबको नजर आ गया है, हिंदू एक होता नजर आ रहा है और अब भी अगर हिंदू एक नहीं होगा तो कभी नहीं हो पाएगा। ये समय आ गया है हिंदुओं को एक होने का।
हम्म।
और मैं बिल्कुल भी ये नहीं बोल रहा हूँ कि इसमें कोई इलीगल कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन अगर हिंदू एक हो जाएंगे तो कहीं ना कहीं इनकी इस तरह की हरकत करने में इनको एक बार सोचना पड़ेगा। अब देखिए इनकी हरकत क्या है, ये एक त्यौहार के मामले में इस तरीके से चीजें कर रहे हैं। ये, ये रोड पे आकर के प्रोटेस्ट करते हैं, त्यौहार के अंदर अगर वो अपने नारे लगा रहे हैं, अपने भगवान को पुकार रहे हैं, तो उसमें इनको तकलीफ होती है। तो देखिए, अगर ये चीजें आज नहीं सुधरेंगी तो कभी भी नहीं सुधर पाएंगी और ये हालात और दिन पे दिन बिगड़ते ही चले जाएंगे।
बिल्कुल, ये हालात दिन पर दिन बिगड़ते चले जाएंगे। ऐसे में तमाम सवाल हैं, उन सवालों के जवाब ढूंढे जा रहे हैं। जो बयानबाजी हुई थी उन बयानों की वजह से हिंदू संगठित हो रहा था और ये बात कट्टरपंथियों को पच नहीं रही थी और बहराइच में इसीलिए शायद कट्टरपंथियों ने इस तरीके का तांडव किया। और उसके बाद अब पीड़ित परिवार जो कि सीएम योगी आदित्यनाथ से मुलाकात भी कर चुका और का साफ संदेश है कि खून का बदला खून ही होना चाहिए। वहीं Advocate Yogesh Aggarwal ने भी समझाया कि अगर इस मामले में आगे चलकर सब कुछ प्रूफ हो जाता है तो ये रेयरेस्ट ऑफ रेयर केस है, इसमें फांसी तक की सजा हो जाती हो सकती है और जो लोग इसमें शामिल होंगे 4, 5, 7 लाख जो मुख्य निकलेंगे उन सबको फांसी हो सकती है। तो फिलहाल अभी तो शांति का माहौल बनाने की अपील की जा रही है, मामले को ठंडा किया जा रहा है और यूपी एसटीएफ भी अपने काम पर लगी हुई है। आने वाले वक्त में तमाम खबरें बहराइच से आपको मिल सकती हैं और इन कट्टरपंथियों का इलाज करने का भी आदेश सीएम योगी आदित्यनाथ ने दे दिया है। Advocate Yogesh Aggarwal, जुड़ने के लिए इस मुद्दे पर बहुत बहुत आपका शुक्रिया। अब आप दर्शकों की बारी है वीडियो को शेयर करने की, कमेंट करके अपनी राय देने की। बने रहिएगा हमारे साथ। नमस्कार।